आज के वीडियो में एक ऐसा सीक्रेट ट्रिक बताने जा रहा हूं जिसमें आप फ़ोटो और वीडियो को रख सकते हैं। आपके घर में जितने भी मेंबर हैं, आपका अगर फ़ोन ले लेते हैं और गैलरी और मेमोरी फाइल में अगर फ़ोटो वीडियो जो रखे हैं और दिखाना नहीं चाहते हैं अपने घर के मेंबर को, तो उसको लुका कर वहाँ पे रख सकते हैं और उसको आप ही देख सकते हैं। तो सिंपली उसके लिए आपको आप, आपके मोबाइल में वो ऐप्स दिया है, आपको कहीं से भी अलग से ऐप्स डाउनलोड नहीं करना है, ठीक है। सिंपली क्या करना है, आपको google drive आपके फ़ोन में जो ये आइकन देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं google drive, ये हर एक फ़ोन में रहता है इनबिल्ट, ठीक है। तो आपके भी फ़ोन में ये होगा, ठीक है। जब इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में आप जिस भी मोबाइल में जीमेल आईडी को लॉगिन किए हैं उस ईमेल आईडी से इसको लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। लॉगिन करने के बाद में इसमें आपको पंद्रह जीबी तक का स्पेस मिलता है, पंद्रह जीबी तक ले इसमें कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। और इसमें रखने के बाद में आप चाहे तो अपने फ़ोन या मतलब फ़ोन में से या गैलरी में से फ़ोटो या वीडियो को डिलीट कर देते हैं तो फिर भी इसमें रहेगा, ठीक है। और ये जो ईमेल आईडी इसमें लॉगिन किए हैं और इस ईमेल आईडी का पासवर्ड अगर आपको पता है तो आप लैपटॉप में भी इस फ़ोटो को निकाल सकते हैं और चाहे तो किसी अदर मोबाइल में भी इस ईमेल आईडी को लॉगिन करके फ़ोटो को निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपका मोबाइल भी भुला जाता है, चाहे खो जाता है, टूट जाता है, फूट जाता है, तो भी आपका फ़ोटो या वीडियो इसमें बरकरार रहेगा, ठीक है। आप इसमें से कभी जब मन करे तब आप निकाल सकते हैं इसमें से वीडियो या फ़ोटो या एम पी थ्री, जो भी रिकॉर्डिंग, कॉल रिकॉर्डिंग रखना चाहते हैं, फ़ोटो रखना चाहते हैं, वीडियो रखना चाहते हैं, जो भी कोई डॉक्यूमेंट भी रखना चाहते हैं तो इसमें रख सकते हैं, ठीक है। और ये सारा लोग नहीं यूज करता है, ठीक है, जिनको पता है वही लोग इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें कुछ कैसे हम कुछ भी अपलोड करेंगे तो उसके लिए सिंपली यहाँ पे देखिए एक प्लस का आइकन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो सिंपली इस पे जब क्लिक करेंगे तो एक नया फोल्डर बना सकते हैं किसी नाम से। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ फोल्डर बनाकर, ठीक है। सिंपली आपको प्लस पे क्लिक करना है। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख रहा है फोल्डर, तो आप फोल्डर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में जो फोल्डर का नाम देना चाहते हैं वो नाम दे दीजिए। मैं अपना नाम लिख देता हूँ दीपू, ठीक है। यहाँ से देखिए मैं अपना नाम लिख दिया हूँ। लिखने के बाद में यहाँ पे लिखा है क्रिएट। क्रिएट पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक फोल्डर शो हो गया, ठीक है। अगर इस फोल्डर में कोई वीडियो या फोटो को अपलोड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, सिंपली आपको इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है। सिंपली जब प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा है अपलोड, सिंपली आपको यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर देना है इस वाले आइकन पे, ठीक है। जब इस पे क्लिक करेंगे तो आपका मेम मतलब गैलरी को ओपन हो जाएगा, जो मेमोरी का होता है फ़ोन स्टोरी वो ओपन हो जाएगा। और ये जो थ्री लाइन दिखाई दे रहा है आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अगर आप मेमोरी लगाए हैं तो यहाँ पे नीचे शो करेगा और यहाँ पे आपका मोबाइल का जो स्टोरी है वो शो कर रहा है, ठीक है। तो आप क्या चीज़ अपलोड करना चाहते हैं, कोई फ़ोटो अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे गैलरी लिखा है, गैलरी पे क्लिक करेंगे। और एम पी मतलब कोई म्यूजिक सेलेक्ट करना चाहे मतलब अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑडियो फाइल लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और नहीं तो किसी फोल्डर में रखे हैं तो यहाँ से इस वाले पे आप स्टोरी में जाकर और उस उस फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं गैलरी में से ऐसे मैं कोई एक फ़ोटो को सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे गैलरी पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिए इसमें काफ़ी सारा फ़ोटो आ चुका है, ठीक है। तो कोई एक फ़ोटो को मैं यहाँ से ले लेता हूँ, ठीक है। मैं इसी फ़ोटो को ले लेता हूँ, इस फ़ोटो को, तो इस पर मैं इस टिक लगाता हूँ। टिक लगाने के बाद में यहाँ जो सही का निशान है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ से पेयरिंग होगा और ये देखिए यहीं लिख, लिख रहा है अपलोडिंग, ठीक है। तो ये कुछ समय लेगा और कुछ समय लेने के बाद में ये अपलोड सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं देखता हूँ यहाँ से अपलोड करता हूँ, देखिए अपलोड ये मतलब हो रहा है, देखिए अपलोड हो गया है, ठीक है। आपका फ़ोटो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ एक बार इस फ़ोटो पे। जब फ़ोटो पे क्लिक करता हूँ तो देखिए ये फ़ोटो आ चुका है, ठीक है। और आप गैलरी में से चाहे आप स्टोरी में से इस फ़ोटो को डिलीट कर सकते हैं, इसमें फ़ोटो परमानेंट ही रहेगा। जब तक यहाँ से आप डिलीट नहीं करेंगे तब तक ये फ़ोटो डिलीट यहाँ से नहीं होगा, ठीक है। और इस फ़ोटो को फिर से अगर मेमोरी में ले जाना चाहते हैं चाहे गैलरी में ले जाना चाहते हैं तो कैसे ले जाएंगे, तो उसके लिए यहाँ पे थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, तो आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए काफ़ी सारा ऑप्शन आपका शो हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपली अगर किसी को इस फ़ोटो को मतलब दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा है शेयर, इस फ़ोटो के यहाँ से शेयर करेंगे तो मतलब जिसको भेजेंगे फ़ोटो, वो फ़ोटो को ओपन करके देख सकता है, ठीक है। और आप चाहते हैं इस फ़ोटो को डाउनलोड करना तो सिंपली यहाँ पे नीचे देखिए यहाँ पे लिखा है डाउनलोड, इस जब डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में फ़ोटो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आप वीडियो और फ़ोटो को भी डाउनलोड कर सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। और यहाँ पे आप जितना साल रखना चाहते हैं उतना साल फ़ोटो रह जाएगा, ठीक है। इसमें से फ़ोटो ऑटोमेटिक डिलीट कभी नहीं होगा, जब तक आप डिलीट नहीं करेंगे तब तक डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा एक मतलब ऐप्स है, इसमें आप लोग <clears throat> बड़ी आसानी से कोई भी फ़ोटो और वीडियो को रख सकते हैं और ये ज़्यादा कोई इसको ओपन भी नहीं करता है, ठीक है।
तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारे इस वीडियो से आपको हेल्प मिला है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो उस प्रॉब्लम को हमारे इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, उस प्रॉब्लम पे मैं एक वीडियो ज़रूर बना दूंगा। तो चलिए हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।